सरकार फिलहाल गेहूं के आयात को लेकर चुप्पी साधे हुई है। हालांकि पिछले कुछ सप्ताहों से उद्योग, व्यापार क्षेत्र द्वारा विदेशों से गेहूं के आयात की आवश्यकता पर जोर दिया जा रहा है, क्योंकि मंडियों में इसकी बहुत कम आवक हो रही है और खुले बाजार बिक्री योजना के तहत गेहूं की दोबारा बिक्री शुरू नहीं की गई है। लेकिन सरकार की ओर से किसी मुद्दे पर कोई स्पष्ट संकेत नहीं दिया गया है। हैरत की बात यह है कि केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने अपने तीसरे अग्रिम अनुमान में 2023 से 24 के रबी सीजन में गेहूं का घरेलू बढ़कर एक लाख टन के सर्वकालीन सर्वोच्च स्तर पर पहुंचने की संभावना व्यक्त की है, जो दूसरे अग्रिम अनुमान के आंकड़े 1120.20 लाख टन तथा 2022 से 23 सीजन के समीक्षित उत्पादन 1105.56 लाख टन से काफी अधिक है। अब सवाल उठता है कि यदि देश में एक लाख टन से अधिक गेहूं का रिकॉर्ड उत्पादन हुआ है तो वह गया कहाँ? सरकारी खरीद दो से दो सौ पैंसठ लाख टन के बीच अटकी हुई है, जो पिछले रबी मार्केटिंग सीजन की कुल खरीद दो सौ बासठ लाख टन से महज दो से तीन लाख टन ज्यादा है। जब मध्य प्रदेश और राजस्थान में किसानों से 2400 रुपये प्रति क्विंटल की दर से गेहूं खरीदा जा रहा है, तो वहां किसान अपना उत्पाद बेचने से हिचक क्यों रहे हैं? क्या किसानों के पास इतनी मजबूत क्षमता है कि वह साढ़े आठ करोड़ टन से अधिक गेहूं का स्टॉक अपने पास लंबे समय तक सुरक्षित रख सके? केंद्र में एक बार फिर भाजपा की अगुवाई में गठबंधन की नई सरकार बनने वाली है, लेकिन पिछले दो कार्यकाल की तुलना में इस बार स्थिति भिन्न है। वर्ष 2024 एवं 2019 के आम चुनाव में भाजपा को स्पष्ट बहुमत मिला था, इसलिए सरकार पर सहयोगी दलों का कोई दबाव नहीं था। इसके विपरीत 2024 के चुनाव में भाजपा को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला और इसलिए सरकार को सहयोगी दलों की बैसाखी का सहारा लेना पड़ेगा। यदि इन दलों का दबाव बढ़ा तो सरकार को गेहूं आयात पर सकारात्मक निर्णय लेने के लिए विवश होना पड़ सकता है। गेहूं पर अभी 40 प्रतिशत का आयात शुल्क लगा हुआ है। ऐसे में माना ये जा रहा है कि नई सरकार के गठन के बाद ही गेहूं के आयात को लेकर स्थिति स्पष्ट हो सकती है। Bureau report, Market Times TV.